मैं कहना चाहूँगी आपके माध्यम से कि हमारे जो सुभाष चावला जी हैं, एक मज़े हुए नेता हैं, बेहतरीन जिनको हम कह सकते हैं, इतने पुराने और इतने अच्छे हैं, उनको बहुत अच्छी तरह से इस चंडीगढ़ को चलाने में समक्ष होंगे। और हम धन्यवाद करते हैं पवन बंसल जी का कि उन्होंने उनको हमारे शहर का प्रेसिडेंट बनाकर हमारे गर्व को ऊंचा किया है। उम्मीद करते हैं सुभाष चावला जी से कि वो जितने भी हमारे पुराने लोग हैं और जिन्होंने मेहनत तहे दिल से कांग्रेस से दिल और जान तन मन धन से जो खड़ी हुए हैं, उनका वो ज़रूर ख्याल करेंगे, महिलाओं का ख्याल करेंगे, अपने वर्करों की उन्हें बहुत अच्छी पहचान है, कौन कितना काम करता है। हम धन्यवाद करते हैं सोनिया जी का और पवन बंसल जी का कि हमारे कांग्रेस के जो हमारे सुभाष चावला जी हैं, मैं बहुत बहुत मुबारकबाद देती हूँ और दुआ करती हूँ भगवान से और प्रार्थना करती हूँ कि वो अपने कार्यकाल में सभी के लिए बहुत अच्छे प्रेसिडेंट साबित हों, बहुत अच्छे प्रेसिडेंट साबित हैं और होंगे।
ओमलता जी, अपने आपने जो कांग्रेस पार्टी के बीच में रहकर जो अपना इतना सफ़र तय किया है, तो उसके बारे में थोड़ा सा बताइए कि आप कब से शुरू हुए थे और किस तरह से आप कांग्रेस पार्टी में आए थे।
मैं कांग्रेस पार्टी में हमारे जो दादे परदादे थे वो शुरू से ही हम कांग्रेसी हैं, हमारे रक्त में कांग्रेस रमाई हुई है, कांग्रेस हमारा जीवन है। और कांग्रेस में मैं जब से यहाँ वृंदावन की रहने वाली हूँ, मुझे यहाँ पैंतीस साल हो गए, तो जभी से मैं यहाँ कांग्रेस दफ्तर में मेरा आना जाना जगन्नाथ कौशल जी के सामने से मैं यहाँ पर कार्य कर रही हूँ चंडीगढ़ के अंदर, और कांग्रेस की एक, एक सेवादार के रूप में मैंने काम किया है। मैं कांग्रेस में जब से हूँ, पहले लक्ष्मण सिंह थे यहाँ के प्रेसिडेंट, उसके बाद विनोद शर्मा जी भी आए। मेरे मेरे कार्य में तीन चार प्रेसिडेंट रहे, दौलत राम शर्मा जी भी रहे और हमारे पवन बंसल जी भी रहे। तो हमारा बहुत अच्छा कार्य चला और सभी बहुत अच्छे हमारे प्रेसिडेंट रहे।
आपने कभी किसी पद को लिया है कांग्रेस पार्टी में?
जी हाँ, मैं मुझे पहले ब्लॉक प्रेसिडेंट बनाया था, जिस टाइम शायद विनोद शर्मा जी थे तो गुरबचन प्रिंसिपल जी थे। उसके बाद मैं पुष्पा जी के उसमें डिस्ट्रिक्ट की वाइस प्रेसिडेंट रही और उसके बाद हमारी ये जोशी जी आए तो प्रदीप छाबड़ा जी के सामने भी मैं वाइस प्रेसिडेंट रही चंडीगढ़ की।
तो आज के आज जो है आज के टाइम भी आप किसी पद पर हैं आपकी?
आज के टाइम में मैं अभी किसी पद पर नहीं हूँ, क्योंकि हमें छाबड़ा जी ने कहा था कि हमारी अभी जो अभी तैयार नहीं हुई है, हमने अपनी तैयार नहीं की हुई है, तो इस वजह से हम लोग उसी बेट में थे। तो मुझे महिला कांग्रेस में मेरी एरिया की इंचार्ज बनाया था, लेकिन मैं इतनी पुरानी कार्यकर्ता हूँ तो मुझे तो शहर में हर एक आदमी जानता है। तो उसके बाद मैंने उनको मना किया था कि मैं तो वैसे ही सोशल वर्कर हूँ, एक सिपाही हूँ, सिपाही की तरह कार्य करूँगी। जब भी
कांग्रेस पार्टी के बीच में जैसे आप एक महिला हैं तो और मतलब और महिलाओं के लिए क्या आप संदेश देती हैं कांग्रेस पार्टी की तरफ से?
मैं महिलाओं को यही संदेश देना चाहूँगी कि हमारी कांग्रेस बहुत मजबूत पार्टी है, इसको रोशन करें, बुलंदियों पे चढ़ाएँ। कांग्रेस जैसी पार्टी ना कभी हुई है ना होगी, क्योंकि साठ साल कांग्रेस ने राज किया है और जब से मोदी सरकार की ये पार्टी आई है, सारा संसार क्या ऑल वर्ल्ड इसने हिला के रख दिया है। बहुत बुरी रेप जितने हुए, छोटी हत्याएँ होती रही हैं बहनों की, बच्चों की, छोटी छोटी लड़कियों के साथ रेप होता रहा है, तो महिलाओं के लिए ये पार्टी बिल्कुल ही बहुत बकवास और बेकार रही। गरीब से लेकर के गरीब मरा है, गरीब को मार दिया, किसान को ख़त्म कर दिया, ऐसी पार्टी हमको बिल्कुल कभी नहीं चाहिए। हमारी जो श्रीमती इंदिरा गांधी थी, उनको दुनिया से उड़ा दिया, हमारे राजीव गांधी को उड़ा दिया। हम सोनिया गांधी जी का धन्यवाद करते हैं कि इतना उनका परिवार बर्बाद हुआ, फिर भी आज वो डटी हुई हैं। हम उनके लिए अपना जीवन बलिदान पूरा जीवन कर देंगे। हम सोनिया गांधी के उपकारों को नहीं भूल सकते, ना हमको किसी को भूलना चाहिए कांग्रेस वालों को। वो हमारी जान और हमारी शान है इस देश की, राहुल गांधी और सोनिया गांधी, श्रीमती इंदिरा गांधी।
आज चंडीगढ़ के नए कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष बनाए चुने गए हैं चावला जी, तो उनके लिए कुछ कहना चाहेंगे? अभी जिस तरह से चुनाव प्रचार चल रहे हैं तो उसको लेकर आप कुछ कहना चाहती हैं कांग्रेस के लिए?
मैं कहना चाहूँगी आपके माध्यम से कि बीजेपी तो बिल्कुल ख़त्म है। यूँ ख़त्म है कि उन्होंने किसान को ख़त्म किया, वो खुद ख़त्म हो गए। जहाँ जहाँ फूल वाले जाते हैं वहाँ वहाँ लोग किसान आंदोलन के लिए हम लोग तहे दिल से हैं, किसान को ख़त्म किया है। ये लोगों को जागरूकता हो गई है कि कांग्रेस ही एक ऐसी पार्टी है जो इस देश को चला सकती है, वरना कोई पार्टी इस देश को नहीं चला सकती।
अंत में आप अपनी तरफ से कोई मैसेज देना चाहती हैं जनता के लिए?
मैं सभी से ये अनुरोध करूँगी, सहयोग करें, कांग्रेस पार्टी का सहयोग करें। मजबूत और अच्छी पार्टी है ये, हमेशा इसने राज किया है, बलिदान दिया है, गरीबों की पार्टी है ये, अमीरों की पार्टी नहीं है ये, गरीब जनता मजदूर की ये पार्टी है। इसलिए कांग्रेस जैसा राज ना होगा ना को, कोई कर सकेगा। मैं यही चाहूँगी, जनता से प्रार्थना करूँगी कि कांग्रेस का साथ दें, समर्थन दें और किसानों का समर्थन हम लोग सब दे रहे हैं। किसान हमारे अन्नदाता हैं, हमें जीवन में जो हम बहुत खूबसूरत सब्जियां ताज़ा ताज़ा खाते हैं, ये अन्न खाते हैं और जो गुड़, चीनी, चावल, मिठाई, यहाँ तक है कि जो हमारे जीवन की हर चीज़ है सिर्फ किसानों से ही चलती है। अगर ये सुंदर मिठाइयाँ खाते हैं ना हम, तो किसानों की बदौलत खाते हैं। पेट में अन्न जाता है ना हमारा, किसानों की बदौलत जाना जाता है। इसलिए हम कहते हैं किसान एकता जिंदाबाद, कांग्रेस पार्टी जिंदाबाद। अगर किसान हैं तो हम हैं, मजदूर और गरीब जो भी है इस बीजेपी पार्टी ने ख़त्म कर दिया है, लेकिन ये कांग्रेस ही है, इसकी लहर ज़रूर आएगी। अच्छाइयाँ हैं, सच्चाइयाँ हैं इसमें, क्योंकि कांग्रेस के अलावा कोई राज नहीं कर सकता, बिल्कुल नहीं कर सकता। मोदी सरकार ने सबको ख़त्म कर दिया है, इसलिए इंसान ही नहीं भगवान भी साथ देगा कांग्रेस का, क्योंकि इसने बहुत कुर्बानियाँ की, इस देश को चलाया है। देश को जो कांग्रेस चला सकती है कोई पार्टी नहीं चला सकती।
तो आप अब अब के समय में मतलब कि आप अपनी पार्टी से अपने लिए कोई उम्मीद रखते हैं अभी आगे कुछ, कि आपको कोई किसी तरह से कोई सीट या कुछ पद और मिल सकता है?
मैं जो हूँ, मेरे जो भी हाई कमान हैं, सोनिया गांधी जी हैं, पर हम लोग हमेशा पवन बंसल जी के साथ रहते हैं। घरों में उनके में हमारा आना और जाना है। जो हमारे पवन बंसल जी मुझे हुक्म देंगे, उनकी हुक्म की मैंने हमेशा तालीम की है। जो उन्होंने कहा है मैंने वो ही माना है और जो वो कहेंगे आगे मैंने वो ही मानना है। उनसे ना मैं कभी अलग हूँ ना मैं होंगी। वो हमारे बहुत ही निहायत ही अच्छे हैं, जितना उनकी तारीफ़ करूँ उतना कम है। जो वो आज्ञा करेंगे मैं उसका पालन करूँगी।
Thank you for watching NT24 News, the National Tele 24 News.